मेरे बेटे बहुत अच्छा काम कर रहा है तू अब कहीं पे थोड़ी देर काबर को रखके आराम कर ले इस बार मेरे बेटे तू ने मुझे काबर यात्रा करा कर मेरा जीवन धन्य कर दिया अब बहुत देर से तू चला जा रहा है थोड़ी देर के लिए यहां पे रुखजा आराम कर ले, मम्मी जी आप बिल्गुल भी चिंता मत करो, जैसी बैटी हो, बैसी बैटी रहो, इस कावर पर, जब मैं चल रहा हूं, तो आपको क्यों तिक्कत हो रही है, अभी मेरे पैर ठके नहीं है, जहां पर मुझे आराम करने का मन करेगा, भही पर आराम कर लूँगा, आप तो सिर्फ कावर पे बैटी रहो, एक तरफ देख रहे हो, कंगा चल ले, और दूसरी तरफ आप बैटी वी हो, और मम्मी जी ये तो मेरा पर जाए, आपको कावर यात्रा कराना, मैं नहीं कराऊंगा, तो कौन कराएगा, राहूल बागई में तुम बहुत अच्चा का कर रहे हो, इस साल तुम कावर यात्रा पर अपनी मम्मी को लेकर निगले हो, एक तरफ कंगा चल के कलस है, दूसरी तरफ तुम्हारी मम्मी बैटी वी है, कावर में, बैसे राहूल बहुत अच्चा काम कर रहे हो, दिलखुस हो गया तुमारा ये काम देखकर, एक बार प्र बैसोनिया जी, आप बिल्कुल सही कह रहे हो, अब देखो एक तरफ तो आप बैटी वी हो, दूसरी तरफ तम से कम 80 लीटर जल लेकर राहूल चल रहा है, इतना बजन लेकर चलना बहुत बड़ी बात होती है, राहूल तुम बहुत अच्चा काम कर रहे हो, दोबारे मैं य बल्कुल सही कह रही है, अब तुम ठक गए होगे, थोड़ी देर रुक जाओ, आराम कर लो, यहीं पर बैट कर, तुम तो चले ही जा रहे हो, थोड़ी देर रुक रुक कर चलो, बजन बहुत है, तुमारे उपर, मोदी जी बजने तो क्या हुआ, सिब जी की किरपा है मेरे उपर, आप आराम से चलो, मैं भी चली रहा हूं, बेपकर रहो, मैं ऐसी चलता रहूंगा, मेरे कदम तब रुकेंगे जम मैं ठक जाओंगा, और मैं इतनी जल्दी आसानी से ठकूंगा नहीं, मम्मी जी अब हर साल मैं आपको इसी तरीके से काबर यातरा कराया करूंगा, चलो, जल्द से जल्द गाओं पॉस्ते हैं, बहाँ पर अपने सिपजी के मंदिर में इस गंगा जल को अर्पित करेंगे, और भाई लोगों वीडियो को लाइक रो, चैनल को सब्सक्राब करो,